स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी Worksheet no 24 के बारे में, social science history की class 8th की आज की डेट क्या है बेटा, 22/10/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस Worksheet को चालू करने से पहले बच्चों बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हमने कर दिया। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करके विन होना चाहते हो तो वीडियो को बेटा करना लाइक, ठीक है, चैनल को करना subscribe और फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करना मत भूलिएगा। अपने फ्रेंड्स के बीच में लिंक जरूर शेयर करिएगा। हो सकता हो इस बार के विनर आप हो जाओ और आपको क्या है प्राइस मिल जाए। अगर एक कॉन्टेस्ट और चल रहा है बेटा ध्यान रखना, राइटिंग कॉन्टेस्ट, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए कमेंट में बताना, हम आपको लिंक देंगे, वहां से आप ज्वाइन हो जाओगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या बोला गया। इसमें बोला गया है chapter number 5, when people rebel 1857 and after year after the विद्रोह, यानी कि रिवॉल्यूशन के बाद जो है क्या हुआ। तो the British has regained the control of India at the end of the half of 1859. They could not carry ruling the land and some policies anymore. तो कहने का मतलब ये है कि जो रूलिंग एरिया जहाँ से उनका कब्जा खो चुके थे वो वापस से 1859 तक ब्रिटिश क्या है पा जाते हैं, और वो जो हैं जो पॉलिसीज़ उनकी फेल हुई थी उनको अब जो है छोड़कर एक अपनी नई पॉलिसीज़ बनाते हैं। And given below important changes introduction by British, ठीक है, जो इंट्रोडक्शन हुआ ब्रिटिश के द्वारा जो इंट्रोड्यूस करे गए कुछ नीचे चेंजेस को वो दिए गए। The British parliament pass new pact, ठीक है, उन्होंने एक नया एक्ट पास करा, ठीक है, 1858 का, जिसमें उन्होंने क्या कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया अपने पावर्स को ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से कहाँ पर, ब्रिटिश क्राउन के हाथों में। इसके बाद क्या करा, नंबर इन्होंने क्या करा, एक कैबिनेट, ब्रिटिश कैबिनेट बनाई, अपॉइंट करा उसमें secretary of the state for India, ठीक है, इंडिया के सेक्रेटरी मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपॉइंट करे गए उसमें। And response all matter related governance of state, he given a council advice him and Indian council. क्या है ये, एक इंडियन काउंसिल क्रिएट करी गई, उसके जो है सेक्रेटरी कैबिनेट के ब्रिटिश में एक सेक्रेटरी बनाए गए इंडिया के लिए, वो इस इंडियन काउंसिल को क्या कर सकते थे बेटा, अपनी एडवाइसेस दे सकते थे, ठीक है। The governor general of India was given the title of viceroy, जो गवर्नर जनरल इंडिया का अभी तक था अब वो वॉइसराय का टाइटल पा चुका था, और ये जो है पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होता था क्राउन का। Through these measure the government expect the direct responsibility for ruling British controlled of India, ठीक है। इसके बाद क्या है, the all chief of the country were assume territories would not able to exempt in future. कहने का मतलब है जितने भी चीफ थे, ठीक है, अपनी अपनी टेरिटरीज थे, उनको ये भरोसा दिलाया गया कि फ्यूचर में कभी भी उनके किसी भी किंगडम के हिस्से को जो है कैप्चर नहीं किया जाएगा। वो जो है अपने संत को ये अपना मतलब जो ओहदा है वो दे सकते हैं या अपने गोद लिए हुए बेटे को दे सकते हैं। क्राउन खाली और खाली उनका क्या है, क्राउन को वो क्या मान लें, क्राउन को वो सोवरिन मान लें, ठीक है, अपने से ऊपर मान लें, बस इतना इनको करना है।
These British ruler were hold the kingdom of the subordinate of British crown, ठीक है, और ये सभी रूलर क्राउन के सब ऑर्डिनेट हो जाएं और जब चाहें वो स्वतंत्र भी हो सकते हैं, ऐसा उसने कहा गया, ठीक है। It was decided the the proportion of India, ठीक है, the portion of Indian soldiers in army would be reduce and the number of European soldier increase. कहने का मतलब है जो अब ब्रिटिश आर्मी थी उसके अंदर नंबर ऑफ इंडियन सोल्जर्स थे उनको रिड्यूस करा गया और यूरोपियन सोल्जर्स को बढ़ा दिया गया, ये काम करा गया। इसके बाद it was decided to initiated the recruiting soldiers from Awadh, Bihar, central India and south India. उन्होंने क्या करा, डिसाइड कर दिया अब वो अवध, बिहार, सेंट्रल एशिया और साउथ इंडिया से कोई भी सोल्जर्स नहीं लेंगे। अब वो जो सोल्जर्स लेंगे वो कहाँ से लेंगे, गुरु सिख जो होंगे उनसे, गोरखा और पठान्स को लेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ बेटा, the land and property of Muslims, ठीक है, जो मुस्लिम्स की लैंड और प्रॉपर्टीज थी उन पर ये लोग कब्जा करने लग गए और इनको अपने शत्रु की तरह देखने लग गए। और इन्होंने जो है इनको एक अपने बहुत बड़े शत्रु के रूप में देखा और इन्होंने कहा कि ये जो मुस्लिम्स हैं इनकी वजह से ये विद्रोह है, इनको ये लग रहा था। इसके बाद क्या हुआ, British decided the customary religious and social practice in India. कहने का मतलब है जो इंडिया के अंदर, अ, जो सोशल रिलीजियस और कहने का मतलब है यहाँ पर धार्मिक, ठीक है, इसके बाद उनके जो रीति रिवाज चल रहे थे वो सब उनको जो है एक अलग महत्व देना अब चालू कर दिया था। और इसके बाद जो पॉलिसीज़ थी, ठीक है, ज़मींदारों लैंडलॉर्ड्स के लिए उनकी सिक्योरिटी को भी वहाँ पर राइट दे दिया गया और उनके लैंड्स की सिक्योरिटी को भी राइट दे दिया गया। इसके बाद क्या हुआ, face, new face of India क्या है 1857 के बाद बिगन हो गया था। तो देखो इसके बाद क्या हुआ, अ, पहला क्वेश्चन है what change were introduced by British government administrative system 1857। तो बेटा इसका आंसर आपको ऊपर ही मिल जाएगा, आपको पहला पॉइंट पूरा लिख देना है और यही क्या है इसका आंसर है, ये आंसर नंबर 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोला गया बेटा, इसमें बोला गया है why do you think the Britishers have introduce these changes. Britishers को ये चेंजेस क्यों करने पड़े, इसको आप लेकर क्या सोचते हो ये बताना है। तो मैं इसका आंसर आपको लिखकर बताता हूँ। तो बेटा इस क्वेश्चन के आंसर के रूप में आप लिख लीजिए, my opinion the British have done these, ठीक है, सो that they can, ठीक है, maintain the authority over the Indian for a longer time and to improve the policies which have failed before that, ठीक है, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या। तो बेटा आपका अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न आपका है कि what were the new change introduce in army, ठीक है, जो इंडियन आर्मी थी उसके अंदर क्या है न्यू चेंजेस क्या क्या हुए। तो बेटा आप यहाँ पर क्या है इसका आंसर लिख सकते हो, The portion of Indian soldiers in the army would be reduced and European soldiers increases. ठीक है, ये क्या हो गया, यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर 3। इसके बाद बेटा क्वेश्चन क्या दिया गया, हमसे बोला गया है आपको क्या करना है, consequence of revolt of 1857 were far reaching the all encompassing comments. ठीक है, आपको क्या करना है, तो बेटा आपको यहाँ बताना है कि 1857 में जो विद्रोह हुआ उसका क्या रिजल्ट ऐसा निकला, क्या इम्पैक्ट पड़ा इंडिया पर। ठीक है, इसके बारे में बताना है। तो मैं इसका आंसर आपको लिखकर क्या करता हूँ बेटा, दिखाता हूँ। तो बेटा आप इसका आंसर लिख लीजिएगा। ठीक है, रिवॉल्ट ऑफ 1857, पहला चीज़ क्या है, the most important effect of the rebellion, rebellion was on the government system of future British India. ठीक है, जो गवर्नमेंट सिस्टम थी फ्यूचर ब्रिटिश इंडिया का, उसमें the company rule to came and and the reign Indian rule passed into the hand of the British impressed. ठीक है, इसके बाद क्या कर, लिखना है आपको बेटा, 1857 the revolution sowed to seed the nationalisation and renaissance in India. The aggregator were always inspired by the revolution of 18 revolution and they started in 1857 AD and tried to keep the torch light by the Madras of the। इसे आप क्या कर लोगे, नोट डाउन कर लोगे बेटा। और याद रखिएगा अगर आपको आंसर बड़ा लिख लग रहा है, मतलब ये आंसर ज़्यादा बड़ा लग रहा है, तो आप इसे छोटा भी लिख सकते हो। ठीक है, आप यहाँ से बेटा पूरा लिखना चालू करना, ठीक है, और पूरा क्या कर लेना, सिर्फ और सिर्फ यहाँ तक लिख देना। ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगर आप इतना लिख लो तब भी आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको ज़रूरी नहीं है कि ये भी पूरा लिखो, वो मैंने आपको बता दिया है क्योंकि लॉन्ग में ये पूछा जाए तो आप उतना भी लिख सकते हो, शॉर्ट में अगर आता है तो आप सिर्फ यहाँ से यहाँ तक लिख दो, ये आंसर नंबर 4 हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा आगे आपकी Worksheet क्या होती है, यहीं पर होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।